नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल दोस्तों, मैं शुभम पांडे आज आप सबका आपके अपने चैनल definite classes पे फिर से स्वागत करता हूं। और हम लोग का जो सफ़रनामा है दोस्तों वह पहुंच चुका है तुगलक वंश तक। इस बात की आप सबको अब जानकारी हो चुकी है कि तुगलक वंश DELHI SULTANATE का तीसरा वंश है। पहला वंश गुलाम वंश, दूसरा वंश खिलजी वंश, तीसरा वंश ही कहलाता है तुगलक वंश। तुगलक वंश में हम लोग पहुंच चुके हैं मोहम्मद बिन तुगलक तक। आप सब इस बात से अब अवगत होंगे कि मोहम्मद बिन तुगलक को DELHI SULTANAT का पागल सुल्तान माना जाता है, इंसेन सुल्तान ऑफ DELHI SULTANATE कहा जाता है। क्यों कहा जाता है इस बात की कल हम लोगों ने अच्छे तरीके से डिस्कशन कर लिया, उम्मीद करता हूँ आपको समझ में भी आया होगा। और अगर आपने उस वीडियो को नहीं देखा है जो कल वीडियो अपलोड हुआ है, नहीं देखा है आपने, तो उस वीडियो का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दे रहा हूँ, उसे आप देख लें। बहुत इंपॉर्टेंट शख्सियत है, पेपर में उससे सवाल बहुत ज़्यादा बनते हैं, खासकर वो जो पांच डिसीजन उसने लिए थे जो फेल्योर साबित हुए थे, उससे आपको कई सवाल देखने को मिलेंगे। अब देखिए, तो मैंने आपको कल बताया था दोस्तों कि मोहम्मद बिन तुगलक की जो मृत्यु है वह 1351 में होगी और मृत्यु होने से पहले ही उसने क्या किया था, अपना उत्तराधिकारी घोषित कर दिया था। और उत्तराधिकारी किसे घोषित किया था, अपने चचेरे भाई को, जिसका नाम है FIRUZ SHAH TUGHLAQ। यानी अब इस बात की आपको जानकारी है कि अगला सुल्तान मोहम्मद बिन तुगलक के बाद कौन बनेगा, FIRUZ SHAH TUGHLAQ बनेगा। बस आज उसी की हमें बात करनी है। बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट शख्सियत है ये, इतिहास के भी दृष्टिकोण से, साथ में पेपर के भी दृष्टिकोण से। अगर आप यूपी गवर्नमेंट की किसी भी जॉब का पेपर दे रखे हैं या देने की आप प्लानिंग कर रहे हैं तो आपको पता होना चाहिए कि ये इंपॉर्टेंट शख्सियत है, इससे सवाल तो आने ही आने हैं। अब देखिए, और जो लोग पेपर दे रखे होंगे, चाहे वो टेट का दिए हों, चाहे सी टेट दिए हों, या कोई भी यूपी स्टेट गवर्नमेंट या इलाहाबाद हाई कोर्ट का दिए हों, यूपी पीसीएल दिए हों, यूपी ट्रिपल एस सी दिए हों, यूपी पीएससी दिए हों, तो इससे सवाल आपको देखने को जरूर मिला होगा। इसी क्रम को मैं आगे बढ़ाने की कोशिश करता हूं और साथ मिलके पढ़िए और कड़ियों को समझने की कोशिश कीजिए, क्योंकि अगर आपका कॉन्सेप्ट क्लियर हुआ तो फिर सवाल तो आप यूं ही लगा डालेंगे। चलिए, FIRUZ SHAH TUGHLAQ ये बड़ा ही परोपकारी राजा हुआ करता था, परोपकारी शासक था। इसके साम्राज्य के लोग बड़े इससे खुश थे और ऐसा ही चल के मुगल साम्राज्य में अकबर बनेगा ऐसा ही राजा। इसी वजह से सबसे पहला ही सवाल इससे ये बन सकता है दोस्तों कि DELHI SULTANATE का अकबर किसको कहते हैं, यानी DELHI SULTANATE का अकबर किसको कहते हैं, तो आप बोलेंगे FIRUZ SHAH TUGHLAQ को कहते हैं। और इसका जो समय काल चला दोस्तों, मैंने आपको बताया 1351 में मोहम्मद बिन तुगलक क्या होगा, मरेगा, मृत्यु को प्राप्त होगा। अब 1351 से 1388 तक का जो समय काल है ये चलेगा FIRUZ SHAH TUGHLAQ सुल्तान बनके, यानी तुगलक वंश में FIRUZ SHAH TUGHLAQ जो शासन संभालेगा, सुल्तान बना रहेगा 1351 से 1388 तक। सबसे पहली चीज़ ही मैंने आपको बताई कि इसी को बोलते हैं अकबर ऑफ DELHI SULTANATE।
अकबर ऑफ DELHI SULTANATE. अब हम लोग आगे की क्रम को जोड़ने की कोशिश करते हैं, आगे की चीज़ों को देखते हैं क्या इससे इंपॉर्टेंट चीज़ें बनने वाली हैं। इसने छह सिटी, छह शहरों को बनाया, छह शहरों की नींव रखी। छह शहरों को फाउंड करने वाला ही सुल्तान कौन है? FIRUZ SHAH TUGHLAQ। अब उन छह सिटियों के नाम को हम लोग को देखना है और देखना है क्या आप उन नामों से वाकिफ़ हैं, उन नामों को आप पहले से जानते हैं और कितनी इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं वो। अब देखिए, इसने जो है छह सिटियों को खोजा, छह सिटियों को बनाया, यानी जिसमें से सबसे पहला जो सिटी है दोस्तों वह है हिसार। हिसार। और ये जो हिसार है दोस्तों ये कहाँ का है, ये कहाँ सिटी इसने स्थापित की थी? हरियाणा में। दूसरी सिटी फतेहाबाद, फतेहाबाद ये भी कहाँ स्थापित की गई FIRUZ SHAH TUGHLAQ द्वारा? हरियाणा में। ठीक दोस्तों, और ये जो फतेहाबाद है इसने अपने बेटे के नाम पे रखा था इस शहर का नाम, और इसके बेटे का नाम क्या है? फतेह खान। FIRUZ SHAH TUGHLAQ के बेटे का नाम क्या था दोस्तों? फतेह खान, बड़े बेटा था ये उसका, उसी के नाम पे इस शहर का नाम रखा गया फतेहाबाद, जो कि हरियाणा में स्थापित किया गया। अब देखिए तीसरा शहर, तीसरा शहर जो है दोस्तों वह है फिरोजपुर। फिरोजपुर ये जो है ये है पंजाब में, ये है पंजाब में। पहला हिसार हरियाणा, फतेहाबाद भी हरियाणा में। तीसरा जो शहर बसाया गया इसके द्वारा वह था फिरोजपुर पंजाब में। चौथा जो था दोस्तों वह है फिरोजाबाद। फिरोजाबाद बहुत इंपॉर्टेंट शहर है, हो सके आप में से कुछ लोग इसका नाम पहले ही सुन चुके हों। फिरोजाबाद जो है इसी को हम लोग कहते हैं glass city of India. Important question है, पूछा जाता है कांच का शहर किसको कहते हैं, तो आप बोलेंगे फिरोजाबाद को कहते हैं। सवाल देखिए आता कैसे है, कांच का शहर किसको कहते हैं या ग्लास सिटी ऑफ इंडिया किसको कहते हैं, आप बोलेंगे फिरोजाबाद को। और इस सवाल को ऐसे पूछा जाता है कि चूड़ियाँ सबसे ज़्यादा कहाँ की फेमस है। आप सबको पता होगा जो महिलाएं लोग चूड़ियाँ पहनती हैं वो चूड़ियाँ कांच की बनाई जाती हैं। और मैंने अभी बताया कि कांच का शहर ही फिरोजाबाद को कहते हैं। याद देखिए कैसे रखना है, तो जब भी चूड़ियों की बात आएगी कि चूड़ियाँ सबसे ज़्यादा कहाँ की फेमस हैं या चूड़ियाँ सबसे ज़्यादा कहाँ पे बनाई जाती हैं, सबसे ज़्यादा फैक्ट्रियाँ कहाँ हैं, तो आप बोलेंगे फिरोजाबाद में है। अगर चूड़ियों से रिलेटेड कोई भी सवाल आता है और पूछा जाए शहर का नाम, तो फिरोजाबाद आंख बंद करके आप जवाब दे दीजिए। ग्लास सिटी ऑफ इंडिया, कांच का शहर, तो आप बोलेंगे फिरोजाबाद। अभी हम लोग ने चार शहरों की बात की है दोस्तों, ये इंपॉर्टेंट है फिरोजाबाद। अब देखिए और आप सबको पता है कि ये जो फिरोजाबाद है ये कहाँ है? यूपी में है, उत्तर प्रदेश में है। यानी ये उत्तर प्रदेश के जो भी पेपर आने वाले हैं या पेपर होने वाले हैं उसमें तो ये सवाल आना ही आना है। अब देखिए हम लोग बढ़ते हैं फिफ्थ के तरफ। फिरोज शाह कोटला, ये भी एक शहर है जो कि बसाया गया दिल्ली में। किसके द्वारा? FIRUZ SHAH TUGHLAQ द्वारा। और जो छठा शहर बहुत ही इंपॉर्टेंट शहर है दोस्तों, ध्यान से देखिएगा, जौनपुर। आप ज़्यादातर लोग इस नाम से वाकिफ होंगे, जौनपुर। देखिए जो जौनपुर शहर है ये कहाँ का है? उत्तर प्रदेश का। ठीक है, इस जौनपुर शहर को एक और नाम से इतिहास में जाना जाता है। कभी भी आपके सामने सवाल आए कि siraj e hind किसको कहते हैं तो आप आंख बंद करके जवाब दीजिए, जौनपुर को कहते हैं सिराज आए हिंद, यानी हिंद का सिराज, हिंदुस्तान का सिराज। या इस सवाल को ऐसे भी बोला जाता है पूर्व का सिराज किसको कहते हैं? पूर्व का सिराज, पूर्व का सिराज यानी सिराज ऑफ ईस्ट। यानी अगर आपके सामने सवाल आए दोस्तों कि जौनपुर को और किस नाम से जानते हैं, या ये सवाल आए कि siraj e hind किसको कहते हैं, तो आप बोलेंगे जौनपुर को कहते हैं। या बोला जाए कि पूर्व का सिराज किसको कहते हैं, तो आप बोलेंगे जौनपुर को कहते हैं। और ये कहाँ है, किस स्टेट के अंदर है? उत्तर प्रदेश के अंदर। अब सबसे बड़ा सवाल आपके दिमाग में यही आ रहा होगा कि siraj e hind इसको टाइटल क्यों दे दी गई, जौनपुर को siraj e hind क्यों कहते हैं? बस इसी सवाल का जवाब अगर आप ढूंढने में सक्षम हो जाते हैं दोस्तों, तो इसका मतलब ये है कि आप ये कभी नहीं भूलने वाले हैं कि जौनपुर को ही siraj e hind कहते हैं या भारत का सिराज कहते हैं। चलिए अब हम लोग फिर आगे बढ़ने की कोशिश करते हैं। देखिए दोस्तों, अभी मैंने बोला कि जौनपुर ये कहाँ है? उत्तर प्रदेश। इसी को हम लोग बोलते हैं सिराज ऑफ हिंद। ये भी मैंने इस बात की आपके साथ डिस्कशन की है। सिराज ऑफ हिंद या सिराज ऑफ ईस्ट या पूर्व का सिराज या भारत का सिराज, ये सब अगर सिराज वर्ड आ रहा है, भारत से रिलेटेड क्वेश्चन आ रहा है, तो आपको जवाब देना है जौनपुर को कहते हैं। जौनपुर कहाँ है? उत्तर प्रदेश में है। अब देखिए इसको कहते क्यों हैं। अब इसके पीछे दो चीज़ें आपको और ज्ञात होनी चाहिए जौनपुर की जब बात होगी तो। ये जो जौनपुर है ये नाम कहाँ से आया जौनपुर का? अभी जो हम लोगों ने कल बात की है यानी मोहम्मद बिन तुगलक की, तो मैंने जब मोहम्मद बिन तुगलक की स्टार्टिंग की थी तो मैंने आपको बताया था उसका एक्चुअल नेम जो था वह था जौना खान। क्या नाम था दोस्तों? जौना खान। मोहम्मद बिन तुगलक का ओरिजिनल नेम क्या था? जौना खान। और इसी जौना खान ने इसको उत्तराधिकारी घोषित किया था। बस इसी चीज़ के सम्मान में FIRUZ SHAH TUGHLAQ जब ये शहर बसाया तो इस शहर का नाम जौनपुर रखा जौना खान की वजह से। यानी अगर FIRUZ SHAH TUGHLAQ की बात करें तो FIRUZ SHAH TUGHLAQ ने अपने बड़े भाई के नाम पे इस शहर का नाम रखा है जौना खान, जिसका नाम क्या था? जौना खान, जिसको हम लोग मोहम्मद बिन तुगलक के नाम से इतिहास में जानते हैं, सुल्तान मोहम्मद बिन तुगलक कहते हैं। अब ये जो siraj e hind, देखिए सिराज एक जगह हुआ करती थी अरब में, इस्लाम धर्म के प्रचार प्रसार के लिए काफ़ी वह विख्यात जगह थी। बस उसी तरह से दोस्तों हिंद का मैंने आपको बताया सिंध से ही निकला था हिंद। जब हम लोग शुरुआत में बात कर रहे हैं तो सिंध से ही बना था हिंद, यानी हिंदुस्तान का सिराज, यानी एक ऐसी जगह ये थी जहाँ पे क्या हो रहा था, इस्लाम धर्म का तेज़ी से प्रचार प्रसार करने के लिए संस्थाएं बनाई जा रही थीं और इस्लाम धर्म का प्रचार प्रसार भी यहाँ से तेज़ी से किया जा रहा था। यानी यहाँ पे ढेर सारी मदरसाएँ बनाई गईं, ढेर सारी मस्जिदें बनवाई गईं। और ये सब चीज़ें कब डेवलप होना शुरुआत होंगी दोस्तों? जब वहाँ पे शर्की वंश की स्थापना होगी। शर्की वंश जब चलेगा ईस्ट साइड पे, भारत के पूर्व साइड में शर्की वंश जब चलने लगेगा, उस समय जौनपुर में काफ़ी तेज़ी से मदरसाओं साथ में मस्जिदों का डेवलपमेंट होगा और वहाँ पे अच्छे तरीके से इस्लाम धर्म के प्रचार प्रसार करने के लिए और इस्लाम धर्म से रिलेटेड पढ़ाई लिखाई करवाई जाएगी। इसी कारण से इसको कह दिया गया कि ये siraj e hind है, यानी ये सिराज है किसका? हिंदुस्तान का। इसी कारण से इसको जौनपुर को हम लोग siraj e hind कहते हैं। अब मेरे समझ से आज के बाद आप कभी नहीं भूलेंगे कि siraj e hind क्यों कहते हैं जौनपुर को। अब देखिए इसने ये चीज़ तो की ही, साथ में दोस्तों मैंने अभी बताया ये परोपकारी राजा हुआ, इसी कारण से इसको अकबर ऑफ DELHI SULTANATE भी कहते हैं। अब देखिए परोपकारी की जब बात आई तो इसने सबसे ज़्यादा अपने शासनकाल में नहर बनवाने का श्रेय अगर कोई लिया सुल्तान DELHI SULTANATE में, वह श्रेय किसके पास जाती है दोस्तों? FIRUZ SHAH TUGHLAQ के पास। वह उपाधि FIRUZ SHAH TUGHLAQ के पास जाती है। FIRUZ SHAH TUGHLAQ बहुत सारी नहरों का निर्माण करवाएगा। तो ये जो है FIRUZ SHAH TUGHLAQ, ये ज़्यादातर DELHI SULTANATE में अगर नहरों की बात आती है, सबसे ज़्यादा अगर नहरों का डेवलपमेंट यानी कैनाल को बनवाने वाला इंसान कौन है, कौन सा सुल्तान है, तो आप बोलेंगे FIRUZ SHAH TUGHLAQ। ज़्यादातर कैनाल ये बनवाएगा। एक कैनाल इससे इंपॉर्टेंट है, थोड़ा बहुत कभी-कभी सवाल आ जाता है इस सवाल पे, इस कैनाल पे, तो मैं उस कैनाल का नाम लिख दे रहा हूँ, कैनाल इन सिरसा।
ये आता क्यों है? ये आता इस कारण से क्योंकि इस नहर के पास में जब ये नहर जा रही थी तो नहर के अगल बगल जगहें होती हैं, आप देखे होंगे नहर जब बहती है तो इधर ज़मीन इधर ज़मीन, बीच में इसके अंदर से पानी होके जाता रहता है। इस बात से आप सबको वाकिफ़ हैं, ठीक। तो जो ये सिरसा था इसके अगल बगल मतलब क्या हुआ, इसने गार्डन बनवा डाले। मतलब ये अगर आपकी नहर बह रही है तो इधर गार्डन हो गया और इधर भी गार्डन हो गया, बीच में नहर बह रही है। और यह गार्डन की जो संख्या थी दोस्तों ये थी 1200। इस कारण से बस ये सवाल बन जाता है कि सिरसा का, सिरसा की नहर किसने बनवाई थी, तो FIRUZ SHAH TUGHLAQ ने। और सवाल बनाएगा ही अगर बहुत ज़्यादा लेवल बढ़ा देते हैं तो पूछ दिया कितने गार्डन बनवाए गए थे, तो 1200 बनवाए गए थे। इस बात को भी आप ध्यान रखिएगा दोस्तों। और FIRUZ SHAH TUGHLAQ एक ऐसा पहला सफल सुल्तान बना जो सती प्रथा, यानी सती की जो प्रथा चल रही आ रही थी अभी तक, उस पर रोक लगाने में सफल हो सका। यानी first sultan who successfully prohibited sati system, यानी सती प्रथा को सबसे पहली बार सफल तरीके से रोक लगाने वाला अगर कोई इंसान है, कोई सुल्तान है, तो आप बोलेंगे FIRUZ SHAH TUGHLAQ है। और मुहम्मद बिन तुगलक की अगर बात आएगी, कोशिश उसने भी सती प्रथा को रोकने की की थी, लेकिन वह सक्सेसफुल नहीं हो पाया था। इस बात को ध्यान रखिएगा दोस्तों। FIRUZ SHAH TUGHLAQ क्या किया था, उसमें सफल हो गया था। यानी दोस्तों FIRUZ SHAH TUGHLAQ एक ऐसा पहला सुल्तान था जो सती प्रथा को प्रतिबंधित करने में सक्सेसफुल हुआ था, सफल हो गया था। यानी देखिए ध्यान से, सती प्रथा यानी सती सिस्टम को इसने क्या किया, प्रोहिबिटेड कर दिया। सक्सेसफुल वन था ये, सक्सेसफुल सुल्तान था, ध्यान रखिएगा, सक्सेसफुल सुल्तान, पहले नंबर का सक्सेसफुल सुल्तान है। अब आगे बढ़ते हैं हम लोग। सती प्रथा के ऊपर मैं एक अलग से वीडियो आपको संडे वाले दिन दे दूंगा कि सती प्रथा होती क्या है, इसके ऊपर मैं पूरी डिटेल एनालिसिस कर दूंगा और कौन-कौन से सुल्तान के ऊपर इसमें सवाल बनते हैं, सुल्तान कौन-कौन से सुल्तान सती प्रथा को रोके, कौन से सुल्तान उसको पूरे तरीके से प्रतिबंधित करने में, बैन करने में सफल हो सके, और आखिरी में सती सिस्टम कैसे ख़त्म हुआ, इन सब चीज़ों की व्याख्या करते हुए मैं आपको संडे को एक वीडियो अपलोड कर दूंगा। अभी हम लोग बस आप सिस्टम को समझिए कि सती सिस्टम को, सती प्रथा को रोकने में सक्सेसफुल सुल्तान जो सबसे पहले नंबर पर रहा वो रहा FIRUZ SHAH TUGHLAQ। ठीक, अब हम लोग आगे की ओर बढ़ते हैं। अब ध्यान से देखिए, जब इसने सती प्रथा पर रोक लगाई, ठीक, उसी के ठीक बाद क्या हुआ, इसने जजिया लगाया। जजिया लगाना आपको मालूम है क्या होता था, ये टैक्स होता था जो गैर मुसलमान लोग दिया करते थे ये। लेकिन एक ऐसा पहला सुल्तान बना जो ब्राह्मण के ऊपर भी जजिया लगाने लगा। यानी अभी तक FIRUZ SHAH TUGHLAQ से पहले जितने भी सुल्तान थे वह ब्राह्मणों से जजिया वसूल नहीं किया करते थे। ये एक ऐसा पहला सुल्तान बनेगा जो ब्राह्मण से क्या करेगा, जजिया वसूल करेगा, जजिया लेगा, जजिया कर लेगा। और इसने क्या किया दोस्तों, जितनी भी विधवा महिलाएं थीं इसके साम्राज्य में और जितने भी विकलांग लोग थे उनके लिए इसने रहने की व्यवस्था करवा दी। यानी क्या, उनके लिए आवास बनवाया, मकान बनवाया, ताकि कौन-कौन रह सके, विधवा औरतें, विडो वोमेन और साथ में विकलांग लोग जो लोग हैं उनको रहने के लिए एक जगह मिल जाए, यानी एक मकान मिल जाए, एक घर मिल जाए। यानी ये हाउस डेवलपमेंट करवाया किसके लिए, for widows and disable person. ठीक दोस्तों, अब देखिए इसने दोस्तों हॉस्पिटल भी बनवाया, इसने साथ में क्या किया, इकोनॉमिक सपोर्ट भी देने लगा। जो लोग गरीब हुआ करते, जिनके पास पैसा नहीं हुआ करता था, उनको ये पैसा भी देता था। उसको क्या कहते थे, वह कौन सी पॉलिसी कहलाई। साथ में इसने जो हॉस्पिटल बनवाया उसका नाम क्या था। फिर इसने कुतुब मीनार में क्या ऐतिहासिक चीज़ें करवाई, उसको हमें ध्यान देना है। फिर ये देखना है कि इसने आर्मी से रिलेटेड जो भी सैनिक इसके साम्राज्य में हुआ करते थे उसको लेकर इसने क्या निर्णय दिया। साथ में फिर देखना है कि इसका अंत कैसे होगा, यानी 1388 पे हम कैसे पहुंचेंगे और FIRUZ SHAH TUGHLAQ के बाद कौन बनेगा अगला सुल्तान। इन सब बातों की चर्चा हम लोग दोस्तों कल करेंगे। और मैं आपसे ज़रूर कहूँगा दोस्तों कि अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें और ऐसे ही क्रोनोलॉजिकल मैनर में हिस्ट्री को समझें, क्योंकि देखिए अगर आप कॉन्सेप्ट को ढंग से समझ लिए दोस्तों तो फिर सवाल कहीं से आ जाए, कहीं से किसी भी तरीके से घूम के आ जाए तो आप आराम से कर लेंगे। और एक बात मैं आपको क्लियर करना चाहता हूँ, जितनी भी हम लोग डिस्कशन कर रहे हैं इसमें आप TET, C TET, super TET, साथ में यूपी स्टेट गवर्नमेंट से रिलेटेड जितनी भी जॉब हैं, जैसे यूपी पीसीएल की, इलाहाबाद हाई कोर्ट की, साथ में यूपी ट्रिपल एस सी की, यानी जिसको हम लोग हिंदी में अधीनस्थ सेवा आयोग कहते हैं, साथ में यूपी पीएससी की यानी लोक सेवा आयोग की, और साथ में अगर आप सीजीएल की तैयारी कर रहे हैं तो उसके लिए भी ये सफिशियंट आपको सिलेबस बता दिया गया है। पहले ही मैंने सिलेबस का डिस्कशन कर रखा है और इससे ज़्यादा जो भी अभी मैंने पेपर का नाम ले लिया, इससे ज़्यादा आपके सवाल नहीं बनेंगे इससे। आप कॉन्फिडेंस के साथ पढ़िए। और समय-समय पर मैं क्या कर रहा हूँ दोस्तों, क्वेश्चन का भी डिस्कशन आपके बीच में ला रहा हूँ, तो आप इस सब्जेक्ट से बेफिक्र हो जाइए, बस साथ जुड़ के पढ़िए। और मैं ज़रूर कहूँगा अगर आपको वीडियो पसंद आ रहा है तो इसे लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें इस चैनल को, ताकि ज़्यादा लोग इस चैनल का लाभ उठा सकें। और इसी के साथ मैं वीडियो को विराम देता हूं और कल हम लोग फिर आगे कंटिन्यू करेंगे कि कैसे FIRUZ SHAH TUGHLAQ 1388 तक पहुंचेगा। और इसी के साथ मैं वीडियो को विराम लेने की आपसे इजाज़त चाहता हूं दोस्तों। धन्यवाद।